Hey guys, welcome to hashtag Singh. Allu Arjun की पुष्पा के हिंदी वर्जन के सक्सेस के बाद अभी कुछ ऐसा हुआ है जो किसी ने सोचा नहीं था। वेल, उनकी जो 2020 की तेलुगु ब्लॉकबस्टर है Ala Vaikunthapurramuloo, ऐसा ही कुछ नाम है उसका, <laughs> तो उसका हिंदी वर्जन अभी डब होने वाला है दो साल बाद में, thanks to the success of Pushpa का हिंदी वर्जन। मगर उसमें एक problem है। प्रॉब्लम ये है कि इस मूवी के जो रीमेक राइट्स है वो एक हिंदी फिल्म को दी गए हैं, दिए गए हैं और उसमें स्टार कर रहे हैं Karthik aryan और कृति सेनन। मूवी का नाम है shehzaada, जो कि फोर्थ नवंबर को रिलीज़ होने वाली है। उसकी शूटिंग अभी जारी है। मगर क्या ये hindi dubbed version जब बॉक्स ऑफिस पे आएगा, क्या वो shehzaada के बॉक्स ऑफिस को अफेक्ट करेगा? तो डब्ड वर्जन में एडवांटेज ये है कि भाई जो Allu Arjun की एक्टिंग है वो देखने का बेनिफिट होगा, और जैसे कि पुष्पा के अंदर भी डब्ड वर्जन ने अच्छा काम किया तो देर आर गुड चांसेस के जो ये वर्जन है इस मूवी का वो भी अच्छा काम करे। ऑल्दो जो नॉर्थ इंडियन ऑडियंस है वो डब्ड वर्जन देखने के लिए बेचैन है, क्योंकि इसके हिंदी वर्जन के लिए बहुत सारे लोग ऑनलाइन सर्च कर रहे हैं मगर कहीं नहीं मिल रहा है, क्योंकि तेलुगु लैंग्वेज में ये बहुत बड़ी ब्लॉकबस्टर रही है, 260 करोड़ प्लस कमाए हैं इसने 2020 में। तो ऑफकोर्स ये बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट मूवी है जिसे डब किया जा रहा है, प्लस उसकी रीमेक भी बन रही है जो यही साल रिलीज़ होगी। तो डेफिनेटली ये जो नाम है वो बहुत ट्रेंडिंग है आजकल, और that is the reason why लोग डिस्कस कर रहे हैं कि भाई मूवी को डब किया जाना चाहिए या नहीं किया जाना चाहिए। वेल, उसका जवाब तो एकदम सिंपल है। uh, जो जर्सी है शाहिद कपूर की, उसका जो ओरिजिनल मूवी है uh, नानी की जर्सी, uh, उसको हिंदी में डब करके यूट्यूब के ऊपर डाला हुआ है। तो अगर आप चाहें तो अभी के अभी जर्सी hindi dubbed देख सकते हैं। मगर क्या वो चीज़ आपको शाहिद कपूर की जर्सी देखने से रोकेगी? वेल, जवाब आपको खुद ही पता है। अगर आपको ऐसा लगता है कि हमने डब्ड वर्जन देख लिया, अभी ओरिजिनल देखने की ज़रूरत नहीं, तो डेफिनेटली वो मूवी जो है बॉक्स ऑफिस उसके ऊपर असर होगा। लेकिन अगर आप कहते हो कि नहीं, शाहिद कपूर और जो Karthik aryan की जो एक्टिंग है वो अलग है और पूरी की पूरी मूवी के अंदर एक अलग फ्लेवर होगा, तो डेफिनेटली आप जाएंगे बॉक्स ऑफिस पे ये मूवी देखने के लिए। तो बस यही थी कंट्रोवर्सी कि भाई ये मूवी को रिलीज़ होना चाहिए इन डब्ड वर्जन, स्पेशली जब ऑफिशियल रीमेक राइट्स दिए गए हैं हिंदी में बनने के लिए। तो दोस्तों I hope so आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, नहीं आए तो डिसलाइक कीजिए, मगर इंटरेक्ट ज़रूर कीजिए। Thank you for watching guys.